हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल gk point adda पर। तो दोस्तों, आज से यहाँ पे TGT PGT ltgicbiology से संबंधित previous year की जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं, क्वेश्चन जितने भी आए हुए हैं, उन सभी को हम देखने वाले हैं। और आज से मैंने इसकी शुरुआत की है, आज practice set फर्स्ट है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण से संबंधित जितने भी previous year में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे अब आपको रेगुलर TGT PGT से ही संबंधित यहाँ पे क्वेश्चन मिलने वाले हैं।
तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है, who published Genera Plantarum? Option है Bentham and Hooker, Engler and Prantl, John Hutchinson या तख्ताजान। सही जवाब है बेंथम एंड हुकर। तो दोस्तों, बेंथम एंड हुकर ने जनरा प्लांटेरम पब्लिश किया था और इन्होंने नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था। इंगलर और प्रांटल की बात करें तो इन्होंने फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था और इनका जो वर्क है वो पब्लिश हुआ था twenty third volume of Die Naturallichen Pflanzenfamilien में। जॉन हचिनसन की बात करें तो इनकी बुक का नाम है the families of flowering plant.
बात करें तख्ताजान की तो इन्होंने एंजियोस्पर्म को दो पार्ट में डिवाइड किया था, पहला डाइकोटिलिडन्स और दूसरा मोनोकोटिलिडन्स। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। According to five kingdom classification protozoa are placed in, option है प्रोटिस्टा, मोनेरा, फंजाई या एनिमेलिया। तो सही जवाब है प्रोटिस्टा।
तो दोस्तों, मोनेरा में सभी प्रोकैरियोट्स को रखा गया है, जैसे बैक्टीरिया वगैरह आएंगे, और प्रोटिस्टा में सभी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स को रखा गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। All organism were classified into eight kingdoms of two empire by R H Whittaker, Haeckel, Woese et al या कैवेलियर स्मिथ। सही जवाब है कैवेलियर स्मिथ। तो दोस्तों, इन्होंने एट किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। तो दोस्तों, एक एक करके हम सबकी बात कर लेते हैं। तो पहला है आर एच विटेकर, इन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें इन्होंने ऑर्गेनिज्म को फाइव किंगडम में डिवाइड किया था। तो कौन-कौन से किंगडम थे? पहला Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. अब अर्नेस्ट हेकल की बात कर लेते हैं। तो अर्नेस्ट हेकल ने थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें इन्होंने तीन किंगडम में डिवाइड किया था ऑर्गेनिज्म को on the basis of unicellular and multicellular. तो पहला आता है प्रोटिस्टा, जिसमें इन्होंने सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को रखा था, वहीं पे प्लांटी और एनिमेलिया में सारे मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म को रखा था। अब बात कर लेते हैं वूज एट अल की। तो इन्होंने सिक्स किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें इन्होंने सारे ऑर्गेनिज्म को archaebacteria, eubacteria, Protista, Fungi, Plantae and Animalia में डिवाइड किया था। और हमारे जो कैवेलियर स्मिथ हैं, इन्होंने एट किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें इन्होंने ऑर्गेनिज्म को eubacteria, archaebacteria, Archezoa, Protozoa क्रोमिस्टा, प्लांटी, फंजाई और एनिमेलिया में डिवाइड किया था। तो यहाँ पे मैंने सभी क्लासिफिकेशन के बारे में समझा दिया है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Border line cases between species and sub species are called. Option है sibling species, semi species, super species या सब स्पीशीज। सही जवाब है सेमी स्पीशीज। अगला प्रश्न, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Term biology was introduced by. Option है एरिस्टोटल, डार्विन, लामार्क या लीनियस। सही जवाब है लामार्क। अगला प्रश्न, Father of taxonomy is. Option है डी कैंडोले, हुकर, लीनियस या एरिस्टोटल। सही जवाब है लीनियस। अगला प्रश्न, the term taxonomy was coined by. Option है डी कैंडोले, थियोफ्रेस्टस, कैरोलस लीनियस या प्लाइनी। सही जवाब है डी कैंडोले। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि father of taxonomy Carolus Linnaeus को कहा जाता है, वहीं पे टैक्सोनॉमी टर्म जो है एपीडी कैंडोले ने दिया था। अगला प्रश्न, the writer of the families of flowering plant is. तो दोस्तों मैंने शुरू में ही बता दिया था, तो सही आंसर हो जाएगा हचिनसन।
तो दोस्तों सभी की बुक के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, हमेशा पूछ लिया जाता है एग्जाम में। अगला प्रश्न, Linnaeus published his concept of binomial nomenclature first in. Book का नाम है Systema Naturae,
Species Plantarum,
Genera Plantarum या फिलोसोफिया बोटानिका। तो सही जवाब है स्पीशीज प्लांटेरम। तो दोस्तों बाकी बचे हुए ऑप्शन पर भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिस्टेमा नेचुरी और फिलोसोफिया बोटानिका ये भी कैरोलस लीनियस की ही है, और वहीं पे Genera Plantarum Bentham and Hooker के द्वारा पब्लिश की गई है। अगला प्रश्न, which is not a category. Option है इकोटाइप, स्पीशीज, जीनस या ऑर्डर। तो सही जवाब है इकोटाइप। तो दोस्तों टैक्सोनॉमिक रैंक्स की बात करते हैं तो kingdom, phylum, division, class, order, family, genus, species, ये सभी यहाँ पे कैटेगरी यानी कि टैक्सोनॉमिक रैंक हैं। इकोटाइप यहाँ पे कोई यहाँ पे रैंक नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, binomial nomenclature was proposed by. तो दोस्तों अभी हमने आपको बताया कि बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कैरोलस लीनियस ने प्रपोज किया था। इसका मतलब क्या होता है, किसी ऑर्गेनिज्म का एक तो कॉमन नेम है, एक होता है साइंटिफिक नेम जो उसका मेन नेम होता है। तो जो साइंटिफिक नेम होता है वो भी दो नामों से मिलकर बनेगा, पहला जेनरिक नेम और दूसरा स्पीशीज़ नेम। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम टाइगर को मान लें तो टाइगर एक कॉमन नेम है, लेकिन अगर हम इसका साइंटिफिक नेम देखेंगे तो वो है पैंथेरा टाइग्रिस। तो यहाँ पर पैंथेरा हो जाएगा जीनस नेम, वहीं पे टाइग्रिस हो जाएगा स्पीशीज़ नेम। और इससे होता क्या है, अगर किसी ऑर्गेनिज्म का साइंटिफिक नेम है तो इससे उसे इंटरनेशनल यूनिफॉर्मिटी मिलती है, इसका फ़ायदा ये होता है। अगला प्रश्न,
Generic name of Solanum tuberosum is, तो आपको बताना है सोलेनम ट्यूबरोसम जिसे हम आलू के नाम से जानते हैं, तो उसका जेनरिक नेम क्या है? तो सही जवाब है जेनरिक नेम क्या हो जाएगा? सोलेनम। अगला प्रश्न है who is referred as father of botany? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। ऑप्शन है रॉबर्ट हुक, थियोफ्रेस्टस, लीनियस या ल्यूवेनहॉक। सही जवाब है थियोफ्रेस्टस। तो दोस्तों थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न, the word species was coined by, option है जॉन रे, मेयर, जे हक्सले या लीनियस। सही जवाब है जॉन रे। अगला प्रश्न, Botanist name plant in Latin so as to, option है claim superiority over the common man, prevent the common man from studying plants, claim superiority over other scientist या अचीव इंटरनेशनल यूनिफॉर्मिटी। तो दोस्तों इसका आंसर मैंने अभी पहले बताया है, तो सही जवाब हो जाएगा अचीव इंटरनेशनल यूनिफॉर्मिटी। अगला प्रश्न, तो दोस्तों ये हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, टिपिफिकेशन से एक ना एक प्रश्न आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। क्वेश्चन है the type specimen used by the author for describing a plant for the first time is known as. Option है लैक्टोटाइप, होलोटाइप, नियोटाइप या सिनटाइप। तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा होलोटाइप। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। When species name exactly repeats generic name it is known as, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन है बैसियोनिम्स, टॉटोनिम्स, होमोनिम्स या सिनोनिम्स। तो सही जवाब है टॉटोनिम्स, यानी कि जब जेनरिक नेम और स्पीशीज नेम सेम सेम हो जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं? टॉटोनिम। एग्जाम्पल के लिए हम इंडियन कोबरा को ले लेते हैं, यानी कि जो सपेरा वाले जिस नाग को लेके आते हैं वो क्या है? इंडियन कोबरा है। अगर उसका साइंटिफिक नेम देखें तो वो है नाजा नाजा। तो यहाँ पे नाजा नाजा क्योंकि जेनरिक नेम और स्पीशीज नेम सेम सेम हो गया, तब हम इसे टॉटोनिम्स कहते हैं। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों टिपिफिकेशन से ही दूसरा प्रश्न, When the original type material is not available and specimen collected from type locality is chosen to serve as type, it is called. तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया था तो ऑप्शन के लिए जगह नहीं थी, इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्ट आंसर लिख दिया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा सिनटाइप। तो दोस्तों इसके पहले हमने होलोटाइप देखा था, जहाँ पर किसी स्पेसिमेन को डिस्क्राइब करने के लिए ऑथर के द्वारा पहली बार जो यूज़ किया गया था वो होलोटाइप है। अगर होलोटाइप अवेलेबल नहीं होता है तो उसकी जगह पे फिर सिनटाइप का यूज़ किया जाता है, पर वो भी स्पेसिमेन सेम ही जगह से कलेक्टेड होना चाहिए। अगला प्रश्न, Bentham and Hooker system of classification is, यानी बेंथम एंड हुकर ने कौन सा क्लासिफिकेशन दिया था? ऑप्शन है natural system, phylogenetic system, artificial system या नन ऑफ दीज। तो सही जवाब है नेचुरल सिस्टम। अगला प्रश्न, total number of series in Bentham and Hooker system of classification are. Option है थर्टीन, नाइन, ट्वेंटी वन या अलेवन। तो सही जवाब हो जाएगा ट्वेंटी वन।
बेंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन में टोटल 21 सीरीज हैं। अगला प्रश्न, who suggested five kingdom classification of organism? Option है आर एच विटेकर, कॉपलैंड, एडवर्ड या थैम्ब। सही जवाब है विटेकर। आर एच विटेकर ने सारे ऑर्गेनिज्म को पांच किंगडम में डिवाइड किया था, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia में। अगला प्रश्न, the lowest taxonomic category in universal usage is. Option है जीनस, ऑर्डर, स्पीशीज या क्लास। तो अगर हम टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को देखते हैं, रैंक को देखते हैं, तो हमने आपको बताया था पहले किंगडम होगा, फाइलम है, फिर डिवीजन, फिर क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, फिर स्पीशीज़। तो सबसे नीचे स्पीशीज़ आता है, तो ये सबसे लोएस्ट कैटेगरी होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Study of animal behaviour is called. Option है एंटोमोलॉजी, एथनोबायोलॉजी, इथोलॉजी या इकोलॉजी। तो इनमें से कौन सा उत्तर सही होगा? तो सही आंसर हो जाएगा इथोलॉजी। तो दोस्तों हम सभी ऑप्शन पर बात कर लेते हैं। पहला है एंटोमोलॉजी, हम इंसेक्ट के अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहते हैं। सेकंड है एथनोबायोलॉजी, तो जब व्यक्तियों, जीवों तथा वातावरण के संबंध का अध्ययन किया जाता है तो हम उसे एथनोबायोलॉजी कहते हैं। थर्ड है इथोलॉजी, हमने बात किया ही है कि ये एनिमल बिहेवियर की स्टडी कहते हैं। इकोलॉजी क्या है? जब जीवों तथा वातावरण के बीच जो अंतःक्रियाएं होती हैं, जब हम उसका अध्ययन करते हैं तो वो इकोलॉजी कहलाता है, यानी कि study of interaction between living organism with their environment. तो दोस्तों यहीं पे आज का हमारा practiceset खत्म होता है। आप नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपको कितने प्रश्न के उत्तर आते थे। आई होप कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि सभी के सभी question TGT, PGT, LTGIC में पूछे जा चुके हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात का वेट कर रहे हैं, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको serial wise TGT, PGT, LTGIC biology से संबंधित प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं।